भाई गोपाल एक सरल व्यक्ति थे। वह पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव जी के बहुत प्यारे समर्पित सिख थे। उन्होंने अपनी नौकरी पर ईमानदारी से काम किया। उन्होंने एक भंडारण क्षेत्र रखा। हर कोई अपने सामान के मामले में उस पर भरोसा करता था और वह उसे उनके लिए जमा कर देता था। एक बार जमाल खान नाम का एक व्यक्ति 500 सोने के सिक्के भंडारण के लिए छोड़ने उसके भंडार स्थान पर आया, लेकिन उस दिन व्यस्त होने के कारण वह इसे लिखना और सिक्के जमा करना भूल गया। बाद में जमाल खान वापस आया और अपना सामान वापस करने को कहा। भाई गोपाल ने चारों ओर जमाल खान के सिक्के ढूंढे, लेकिन वे नहीं मिले। उन्होंने जमाल खान से पूछा कि क्या उन्हें यकीन है कि उन्होंने भाई गोपाल से अपने सिक्के जमा करने के लिए कहा था। जमाल खान को गुस्सा आ गया और उन्होंने कहा, आप वहीं खड़े रहे और मुझसे कहा कि आप मेरे सामान का ख्याल रखेंगे। आप मुझे कैसा मूर्ख समझते हैं? तो भाई गोपाल ने जाकर दोबारा जांच की, लेकिन फिर भी उन्हें सिक्के नहीं मिले। जमाल खान भाई गोपाल को बादशाह के पास ले आया। बादशाह को पता था कि भाई गोपाल गुरु के सिख थे और वह झूठ नहीं बोलेंगे। वह यह भी जानता था कि जमाल खान झूठ नहीं बोलेगा। तो उसके पास एक विचार था। उसने गर्म तेल से भरा एक बड़ा कटोरा और एक सिक्का मांगा। फिर उसने कहा कि तुम दोनों को उबलते तेल की कटोरी के अंदर से सिक्का निकालने की कोशिश करनी होगी। दोनों आदमी हैरान थे। तो भाई गोपाल ने प्रार्थना में हाथ जोड़कर कहा, गुरुजी, आप मेरे रक्षक हैं। जब भी मुझे जरूरत होगी तो आप हमेशा मेरा ख्याल रखेंगे। मैं जानता हूं कि अब आप मुझे बचा लेंगे। यह कहकर वह अपना हाथ बढ़ाकर जलते हुए गर्म तेल में डालने लगा और उसने सिक्का निकाल लिया। उसके हाथ को बिल्कुल भी चोट या जलन नहीं हुई। जमाल खान ने मदद, सुरक्षा और सुरक्षा के लिए सभी संतों से प्रार्थना में हाथ जोड़े। कई संतों से प्रार्थना करने के बाद उसने सिक्के को नीचे से निकालने की कोशिश करने के लिए अपना हाथ बर्तन में डाला। उसने बमुश्किल तेल को छुआ और चिल्लाया, आउच, मेरी उंगलियों में दर्द हो रहा है। वह तुरंत जल गया। कुछ समय बाद भाई गोपाल को जमाल खान के सिक्के उसके भंडारण भवन के एक कोने में मिले। वह उसे बताने के लिए दौड़ा, लेकिन जमाल खान ने यह कहते हुए सिक्के लेने से इनकार कर दिया कि भाई गोपाल ने उसे सम्राट के सामने शर्मिंदा किया और भाई गोपाल से सिक्के रखने के लिए कहा। भाई गोपाल ने कहा, मैं गुरु का सिख हूँ, जो मेरा नहीं है उसे मैं नहीं ले सकता। जमाल खान एक शर्त पर सिक्के लेने के लिए सहमत हुआ कि भाई गोपाल उसे अपने गुरु से मिलवाने ले जाएगा। आथ भाई गोपाल जमाल खान को गुरु से मिलवाने ले गए। जमाल ने गुरुजी से पूछा कि हम दोनों ईमानदार हैं। मैं जल गया और वह नहीं जला, ऐसा क्यों?
गुरुजी ने उनसे कहा, जब भाई गोपाल ने अरदास की तो पूरी आस्था के साथ की। जब आपने प्रार्थना की तो आपने कई संतों को बुलाया, लेकिन आपको केवल एक पर भी पूरा विश्वास नहीं था। जमाल खान आश्चर्यचकित था कि गुरु उसके विचारों को जानते थे। गुरु की उपस्थिति में दोनों व्यक्तियों को बहुत अच्छा महसूस हुआ। नैतिक ब्रह्मांड हमारी प्रार्थनाओं का उतना ही उत्तर देता है जितना हम जानते हैं। एक व्यक्ति जो शुद्ध हृदय से, अपने संपूर्ण अस्तित्व से और अपने मन की गहरी एकाग्रता के साथ प्रार्थना करता है, वास्तव में उस व्यक्ति की प्रार्थनाएं सफल होंगी।